हाई मैं डोक्टर नकेंदा तालो सिकर में कार्डियोलिस्ट हूँ आज अपन्य प्लाइस्टी के बारे में तो एंज़ो प्लाइस्टी हार्ट अटेक का एक बाइस ट्ट्रीटमेंट है Heart attack में होता क्या है, कि heart को जो भी blood vesselsbalij करती है उनमें एक பलच बन जाता है, प्लाक बन जाता है वो प्लाक रेप्टर होता हुसे chemical निकलते है जो आरबी सी और प्लेयरेट को ब्लेयरेट को एक्ता करती है और ब्लेरट सप्लाई को रोक देती है तो उसका ट्रीटमेंट करने के लिए अपने को एंजो प्लाइस्टी करनी होती है और एंजो प्लाइस्टी में सबसे पहले अपन वायर डालते हैं वायर के उपर एक बेलून ले जाते हैं बेलून पर इस्टंट लगा रहता है और वहाँ पे ले जाके बेलून को फुला देते हैं बेलून को फुलाने से इस्टंट भी फूल जाता है फिर बेलून को अपन डी फ्लेट करते हैं वहाँ पिस निकाल देते हैं और इस्टंट वहाँ पर्मानेंट रह जाता है वह फिर वहाँ से मूर नहीं करता है इस तरह ए में देखते हैं कैसे इंजो प्लास्टी करते हैं तो इंजो प्लास्टी अब करने के लिए अपने को हार्ट तक जाने के लिए अपने को कोई टूप चाहिए या तो अपना हाथ की नस से जा सकते हैं यहां पर आपना हार्ट की नस से जा रहे हैं तो हार्ट की नस से जाने के ल और जो अपना puncture needle है उसके तरूँ उसमें puncture करेंगे और जैसे अपन पंक्चर करते हैं फिर इस cannula के पीछे की साहिल में अपने को blood दिखाए दे जाएगा जैसे blood दिखने लग जए वहाँ पर अपन छोड़ देते हैं फिर और फिर needle को उसमें से निकाल देते हैं अब अपन वाइर लेते हैं और देदरे केनुला को पीछे विड्रो करते हैं पीछे निकालेंगे और जैसे उसमें blood आने लग दे अपन वाइर उसमें डाल देंगे फिर अब वाइर उसमें डाल देते हैं वाइर अपना artery में चला जाता है अब wire के ऊपर अपने एक seat रहती है वह seat इंसेट कर देंगे seat एक बार लग जाती है अपना काफी काम आसान हो जाता है क्योंकि seat के तरूप फिर अपन catheter, balloon, wire सारी जो भी चीज़े रहते हैं अपन seat के अंदर से ही फिर डालते हैं तो अब अपनी सीट लग गई है और अपने एक बार सीट के थूप प्रेसर चेक कर लेते हैं अपना प्रेसर ठीक कर जाता है कि अपना आर्ट्री में यह उसके बाद में एक कोक्टेल रहता है जिसमें हेफेरिन एंटीजी वह रहते हैं वह इंजेक्ट कर देते हैं तो यह सांस्ट प्रचारल के लिए अपने को एनज़ोपलास्टी करना एनज़ोपलास्टी के लिए थ相信 में पहले वाइयर डालेंगे कि वयर के थरू इसानि लेJ सकते हैं तो यहां पर फूर्ट इपने वैर्योफ उसे में entering लेका लेके रहे हैं। रहनCON सब्राइब To facil faster अपन इसमें चेक कर सकते हैं और उसको correct position चेक करने के लिए अपन दूसरा UV लेते हैं और एक बर confirm होगे अपना तो उसको इस्टंट को अपन डायलेट करेंगे जैसे अपन बेलून को फूलाएंगे इस्टंट भी अपना फूल जाएगा तो अपन इसमें देख रहे हैं कि यह जो proximal part और digital part है या उपर और नीचे के पार्ट देखो पहले फूल रहे हैं बीच का पार्ट बाद में फूल दा क्योंकि वहां पे टाइट था वो 95-906 था तो उसमें ज्यादा pressure लगेगा जब भी वो फूलेगा इस तरह अपना इस्टंट पूरा फूल गया है अब फूलन नेरो थी यह नहीं वहां पे जो ब्लोक था वो ब्लोक अपना हट गया है अब नॉर्मल जैसा दिखने लगई है